नमस्कार, तथ्य में आपका स्वागत है। मैं हूँ मनीष अवस्थी। जी हां, तथ्य में हम बात करेंगे आखिर दुनिया के ऐसे कौन से देश हैं जो लड़ाकू विमान बनाने के लिए एक संधि करने पर तैयार हो गए हैं। जी हां, आइए बात करते हैं ब्रिटेन, जापान और इटली ने शुक्रवार को कहा है कि अगली पीढ़ी के लड़ाकू विमान बनाने के लिए वे हाथ मिला रहे हैं, कमिंग टुगेदर। और इसमें आने वाले वक्त में अमेरिका जैसे सहयोगियों के भी शामिल होने की संभावना है। बरतानी प्रधानमंत्री ऋषि सुनक जल्द ही इसकी औपचारिक घोषणा कर सकते हैं। यह नया लड़ाकू विमान 2030 के दशक के मध्य तक तैयार होगा और इसमें हवा में युद्ध कर सकने की काबिलियत शामिल होगी। साथ ही यह विमान दुश्मन की नजर से बच सकने में भी सक्षम होगा। इसमें अत्याधुनिक सेंसर के साथ साथ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल किया जाएगा जो जरूरत पड़ने पर पायलट की मदद करेगा। यह विमान धीरे धीरे टाइफून जेट की जगह लेगा। जरूरत पड़ने पर यह fighter jet बिना पायलट के उड़ान भर सकेगा और हाइपरसोनिक मिसाइलें दागने में भी सक्षम होगा। इस तरह के विमान बनाने का काम काफी महँगा साबित हो सकता है और एफ थर्टी फाइव विमान बनाने का अमेरिकी पेंटागन का प्रोजेक्ट अब तक का उसका सबसे महँगा प्रोजेक्ट है। इस कारण ब्रिटेन इस विमान के लिए सहयोगियों की तलाश में है। इटली के साथ इस पर पहले ही सहमति बनी हुई है। अब इस मामले में जापान के साथ आने को बड़ा कदम माना जा रहा है, क्योंकि इंडो पैसिफिक में चीन के बढ़ती महत्वाकांक्षा के मद्देनजर पश्चिमी देशों के लिए जापान अहम सहयोगी बन गया है। अमेरिका इस तरह का fighter jet बनाने में जुटा हुआ है। जर्मनी, स्पेन और फ्रांस की इस तरह की एक अलग प्रोजेक्ट पर काम करने की एक लाइन चल रही है। ब्रिटेन के लिए समझौता केवल सुरक्षा का मामला नहीं बल्कि आर्थिक नजर से भी अहम है। उसे उम्मीद है कि इसके जरिए देश में हजारों नई नौकरियाँ पैदा होंगी और हथियारों के निर्यात के रास्ते भी खुलेंगे। तो आपने देखा, जी हां, तीन मुल्क तो साथ आ रहे हैं, औपचारिक घोषणा भी होगी, कई और के आने की उम्मीद है लड़ाकू विमान के लिए। तथ्य में आज के लिए फिलहाल इतना ही। नमस्कार।